नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Positive Builders में। मैं हूं अविनाश शर्मा और आज आपके लिए लेकर आया हूं एक बेहतरीन वीडियो। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कॉलम और ब्रिक Masonry Wall के बीच में जो है वो Vertical Cracks क्यों आते हैं, क्या कारण है जो ये Cracks जो है वो आपके घर में देखने को मिलते हैं, आप जो है वो किस तरह से अपने घर को, अपने स्ट्रक्चर को जो है वो इस तरह की प्रॉब्लम से, समस्या से जो है वो बचा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें। आज की वीडियो और आज की जानकारी जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं कि ब्रिक Masonry Wall और कॉलम के बीच में किसी भी तरह के कोई भी वर्टिकल Horizontal Cracks नहीं हैं, लेकिन कुछ लोग, कुछ कॉन्ट्रैक्टर जो है लैक ऑफ नॉलेज की वजह से उन्हें जो है वो कंस्ट्रक्शन करने की सही जानकारी नहीं होती, जिसकी वजह से बाद में जो है वो उनके स्ट्रक्चर में, बिल्डिंग में, घर में जो है वो इस तरह के Cracks देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप अभी वीडियो में देख रहे हैं। आप जो है वो किस तरह से अपने घर को सुरक्षित बना सकते हैं, इस तरह के Cracks आपके घर में नहीं आएंगे अगर आप जो है वो शुरुआती समय में जो है जब भी आप कंस्ट्रक्शन करते हैं उस दौरान जो है आप इन बातों का ध्यान रखेंगे। तो आइए मैं आपको उन सभी बातों के बारे में बताऊंगा, उन सभी महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में आपको बताऊंगा जिनकी वजह से जो है वो इस तरह के Cracks नहीं आते अगर आप जो है वो कंस्ट्रक्शन करते समय उन सभी पॉइंट्स को, उन सभी बातों को जो है वो फॉलो करते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और इन पॉइंट्स और इन महत्वपूर्ण बातों के ऊपर जो है वो चर्चा करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, जब भी आप जो है वो घर बना रहे हैं या फिर बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, वहाँ पर जब भी आप कॉलम को कास्ट करते हैं, कॉलम बना लेते हैं तो उसकी शटरिंग निकालते हैं। तो कॉलम के सरफेस को एक बार ध्यान से देखिए। कॉलम का सरफेस अगर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है तो वहाँ पर जो है वो आपको उसके सरफेस के ऊपर हैचिंग करनी है। आप हथौड़े की मदद से, हैमर की मदद से उसके ऊपर टकाई करें, इस तरह से आप जो है वो टकाई करें ताकि आपके कॉलम का सरफेस जो है वो रफ़ हो जाए। अब ये रफ़ सरफेस करने का क्या फ़ायदा है? देखिए दोस्तों, जितना रफ़ सरफेस होगा उतना ही अच्छा बॉन्ड जो है वो आपके ब्रिक और आपके कॉलम के बीच में बनेगा। अगर आप जो है वो इस तरह से हैचिंग नहीं करते, इस तरह से काम नहीं करते, तो आपकी, आपकी brick wall और आपके कॉलम के बीच में जो है वो एक अच्छा मजबूत जोड़ नहीं बनेगा, जिसकी वजह से जो है वो आपके कॉलम और वॉल के बीच में जो है वो Vertical Cracks आ जाएंगे। तो आपको इस तरह की गलतियां नहीं करनी है। अगर आप जो है वो कॉलम की कास्टिंग करते हैं और कॉलम का सरफेस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है तो दोस्तों आपको जो है वो उसके ऊपर हैचिंग ज़रूर करनी है।
इसी के साथ जब आप ब्रिक मशीनरी और कॉलम कास्टिंग का काम ख़त्म कर लेते हैं तो आपको जो है वो प्लास्टर करते समय चिकन मैश को आपको कॉलम के ऊपर और brick wall के ऊपर कुछ इस तरह से लगाना है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ताकि आपके प्लास्टर में या फिर आपके घर में पेंट करने के बाद जो है वो इस तरह के Cracks आपके घर में ना आए। और इस तरह के क्रैक से अगर आपको बचना है तो आप जो है वो कॉलम में हैचिंग करें, अच्छे से मोटार फिल करें brick wall और कॉलम के बीच में, ताकि वो एक अच्छा मजबूत बॉन्ड बन सके और Cracks ना आए। और चिकन मैश का इस्तेमाल करें जब आप ब्रिक मशीनरी का काम ख़त्म कर देते हैं और प्लास्टर का काम शुरू करते हैं, ताकि प्लास्टर में भी इस तरह के Cracks जो हैं वो आपको देखने को ना मिलें। इसी के साथ जो है वो आपको एक और महत्वपूर्ण जानकारी अंत में देना चाहूँगा। जैसा कि मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी बताया हुआ है कि अगर आपकी बिल्डिंग या फिर आपका घर जो है वो तीन से चार फ्लोर का है तो वहाँ पर आपको स्लैब कास्टिंग करने से पहले ब्रिक मशीनरी का काम पूरा कर लेना है। इसका फ़ायदा ये होता है कि आपके घर में इस तरह के Cracks नहीं आते और आपके घर की स्ट्रेंथ जो है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। और आप हमारे YouTube चैनल पे हमारी बनाई गई कंस्ट्रक्शन या फिर बिल्डिंग्स को आप देख सकते हैं, उसमें इस तरह के हॉरिजॉन्टल और Vertical Cracks नहीं हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।
हमारे YouTube channel Positive Builder को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहें। धन्यवाद।